2007 के बाद जिस जीत का हमको इंतज़ार है, वो जीत आज तक हमको मिल नहीं पाई, लेकिन इस आईपीएल में उस खिलाड़ी ने फिर एक बार दिखा दिया। बयालीस की उम्र है, लेकिन वो खिलाड़ी आता है खेलने के लिए। दो गेंदे, चार गेंदे उसको मिलती हैं, वो खेलता है, फिर दौड़ते हुए ड्रेसिंग रूम में जाता है, वहाँ से हाथों में दस्ताना लेकर आता है, फिर अपनी टीम को जीत दिलाता है। नमस्कार दोस्तों, मैं आप सबका Sushil Tiwari. कह सकते हैं कि Dhoni जी आप यहाँ पर आ जाइए और ये मैचेस खेलिए, क्योंकि मैचेस की अगर मैं बात करूँ तो शुरुआती मैचेस में Dhoni या कोई भी विकेट कीपर आएगा उसको खेलने का मौका ना के बराबर मिलने वाला है, क्योंकि पहले राउंड में आप सभी टीमों को धूल चटा देंगे। तीन चार ऐसी टीमें हैं जिसमें न्यूजीलैंड है, ऑस्ट्रेलिया है, दक्षिण अफ्रीका है, क्या बखूबी वो काम कर पाएंगे? लेकिन महेंद्र सिंह Dhoni की अगर मैं बात करूं, वो अनुभव, वो शोहरत, वो बुलंदी, वो दिमाग जो महेंद्र सिंह Dhoni के पास है वो किसी के पास नहीं है। बहुत सारे ऐसे खेल विशेषज्ञ हैं जिन्होंने कहा यार क्या जाता है, आप महेंद्र सिंह Dhoni को लेकर जाओ, वो आपको जिता के लेके जाएंगे। बयालीस की उम्र मायने नहीं रखती, लेकिन इंटरनेशनल क्रिकेट में अगर आप भारत के लिए खेलते हो तो वहाँ पर जीत चाहिए, जीत चाहिए, सिर्फ जीत से ज़रूरी कुछ भी नहीं चाहिए। लेकिन इस आईपीएल में युवाओं ने ऐसा खेल नहीं खेला। अगर एक खिलाड़ी आपके जहन में आता है जो विकेट कीपिंग के रूप में अगर उनको मौका मिला, लगातार उन्होंने परफॉर्मेंस अच्छी दी, मैं बात कर रहा हूँ संजू सैमसन की। लेकिन जब आईसीसी के मैचेस होते हैं तो वहाँ पे संजू फेल हो जाते हैं। क्या एक बार टीम मैनेजमेंट ऐसा बात कर रही है, क्या ऐसा बात कर सकती है? लेकिन ऐसी खबर भी आ रही है कि जिसको हम कभी मेंटोर के रूप में लेके गए थे, अगर वो फिर एक बार विकेट के पीछे दस्ताना पहनता है तो सबकी बखिया उधेड़ सकता है महेंद्र सिंह Dhoni. महेंद्र सिंह Dhoni एक ऐसा नाम है जो कि विकेट के पीछे के साथ साथ जो भी फील्डर होते हैं ना, उनको जिस तरीके से तराशते हैं, बताते हैं कि आपको कहाँ पर फील्ड सजानी चाहिए, बहुत बड़ी बात है। मैं आपको अगर बता दूं, जब थाला वहां पर बैठते हैं, चेन्नई की टीम की कप्तानी गायकवाड़ को दे दी गई, लेकिन गायकवाड़ कप्तानी नहीं करते हैं। आप फील्ड के अंदर जब देखते हैं वहां पे टॉस का जो सिक्का उछालते हैं गायकवाड़, उसके बाद बखूबी काम करते हैं महेंद्र सिंह Dhoni. लेकिन युवाओं को महेंद्र सिंह Dhoni ने, अगर मैं कहूँ बैकअप के रूप में वो मंच दिया, जो आज युवा, आज चेन्नई की टीम हो या मुंबई इंडियंस की टीम हो, उसमें आपको दिखेंगे वही इंडियन टीम में खेल रहे हैं। आईपीएल में ये दो टीमें ऐसी हैं जिन्होंने कि बहुत सारे मौके दिए, जिनमें मुंबई इंडियंस का नाम आता है, शिवम दुबे का नाम आ रहा है। शिवम दुबे इंडियन टीम के अगर मैं कहूँ टी ट्वेंटी के मैचेस के लिए वो ज़रूर जाने वाले हैं। लेकिन चेन्नई का अगर मैं कहूँ जिस तरीके से महेंद्र सिंह Dhoni ने वहाँ के ड्रेसिंग रूम का पूरा माहौल बदल देते हैं, तो क्या इस मैचेस में जो मैच होगा विश्व कप का, उसमें भारत की टीम एक बार फिर महेंद्र सिंह Dhoni को देख सकती है? क्या Dhoni जाएंगे? क्या विकेट के पीछे वो संन्यास तोड़ेंगे? अ, अगर ऐसा हुआ तो क्रिकेट फैंस को दिल के सुकून देने वाला है और दिल।
को ठंडक पहुंचेगी। जो सपना आपने कभी देखा था, क्या वो सपना 2024 में पूरा होगा? एक लंबा वक्त गुजर चुका है, 2007 के बाद 2024 आया, लेकिन भारत महेंद्र सिंह Dhoni की टी ट्वेंटी की ट्रॉफी के बाद अब तक भारत ने वो ट्रॉफी नहीं जीती है। महेंद्र सिंह Dhoni की ipl की अगर आप बात करें तो जब वो आते हैं तो चार गेंदें, पाँच गेंदें, दस गेंदों से ज़्यादा उनको खेलने के लिए नहीं मिलती है, लेकिन जिस तरीके से अंधाधुंध बैटिंग के साथ महेंद्र सिंह Dhoni रन बनाए वो काफ़ी शानदार है। एक बात और मैं आपको बता दूं, महेंद्र सिंह Dhoni खेलने के बाद आप देख रहे हैं दौड़ते हुए ड्रेसिंग रूम की ओर जाते हैं, वहाँ से तुरंत वो अपने हाथों का ग्लव्स लेते हैं, ग्राउंड के अंदर आ जाते हैं। ऐसा नहीं लगता कि Dhoni यार ये बयालीस का Dhoni है, अट्ठारह वाले जो लौंडे हैं ना, वो लौंडे की उम्र इनसे कहीं ज़्यादा ठहरती नहीं है, क्योंकि ये Dhoni वो Dhoni है जो होनी को अनहोनी कर देते हैं। महेंद्र सिंह Dhoni दे दनादन। तो ज़रूर अगर हो सकता है टीम अगर जोड़े या Dhoni आ जाए World Cup के लिए तो बड़ी बात है, क्योंकि Dhoni को अगर आप World Cup में खिलाते हो तो कोई बहुत बड़ा पहाड़ नहीं टूट जाएगा। क्योंकि युवाओं की बात करें तो युवा अब भी महेंद्र सिंह Dhoni के बाद हम वो खिलाड़ी को ढूंढ नहीं पाए हैं, लेकिन Dhoni का आना सोने पे सुहागा। ज़रूर बताइएगा मेरा वीडियो आपको कैसा लगा।